nutricharge woman महिलाओं के लिए वरदान कहा जाता है, क्योंकि महिलाओं की कई सारी प्रॉब्लम्स को ही सॉल्व कर सकता है। इसकी मैं आपको संपूर्ण ट्रेनिंग देने वाला हूँ। संपूर्ण यानी इसमें बहुत कुछ ऐसा बताने वाला हूँ जो आपने शायद पहले कहीं नहीं सुना होगा, क्योंकि मैं जब ट्रेनिंग देता हूं तो मैं आपको ऐसी चीजें बताता हूं जो आपको हर कहीं नहीं मिलती, केवल हमारे चैनल पर मिलती है। तो दोस्तों, nutricharge woman क्या है, कैसे है, सब कुछ जानेंगे, लेकिन उसके पहले हम कुछ विशेष जानकारी जानेंगे। हम जानेंगे न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स क्यों जरूरी होते हैं, क्योंकि यदि आप न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स ही नहीं समझ पाए तो लोगों को आप nutricharge woman के बारे में भी नहीं बता सकते हो। ये मेरे से आप लिखवा के ले लो, क्योंकि हम जिस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं, किस प्रोडक्ट को लोगों को बता रहे हैं, जब तक हम उसकी रिक्वायरमेंट को नहीं बताएंगे तब तक हम उस प्रोडक्ट को सेल भी नहीं कर पाएंगे, है ना। क्योंकि हम लोगों को फायदा दे रहे हैं, हम अपना फायदा बाद में देखते हैं, पहले लोगों का फायदा देखते हैं। तो लोगों को अपना फायदा उसको बताना पड़ेगा कि भैया न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स का जरूरी होता है, फिर हम nutricharge woman के बारे में बता सकते हैं। फिर बताएंगे हम पीवीएमएफ क्या होता है, आपको बताएंगे सात पोषक तत्व क्या होते हैं, nutricharge woman क्या होता है हम बाद में बताएंगे। फिर आपको जो 50 न्यूट्रिएंट है एक एक के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। एक एक यानी एक एक दोस्तों, एक एक न्यूट्रिएंट के बारे में बताएंगे आपको। फिर बताऊंगा मैं आपको कुछ क्वेश्चन एंड आंसर जो आपके होंगे वो भी हम इसमें लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ही अच्छी फुल प्रूफ पैकेज के साथ मैं आपको ये जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। बहुत अच्छी ट्रेनिंग है, इसलिए एंड तक आप इसको जरूर देखिएगा। तो आइए पहले स्टार्ट करते हैं न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स क्यों जरूरी होते हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, किसी भी रोग के इलाज के लिए जरूरी है उसकी रोकथाम। यानी कोई रोग हमें हो गया, उसकी हम इलाज तो कर लेंगे चलो, लेकिन उसकी रोकथाम कैसे करेंगे कि आगे वो रोग हो ही ना, है ना। तो अब देखिए, इलाज एक टेम्परेरी सॉल्यूशन होता है। बीमार हो गए, इलाज हो गया, ये टेम्परेरी सॉल्यूशन है, फिलहाल तो हम ठीक हो गए, लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन कैसे करें उसका, है ना। परमानेंट सॉल्यूशन बहुत जरूरी होता है। तो रोकथाम के लिए यानी परमानेंट सॉल्यूशन के लिए सभी पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में शरीर में होने चाहिए। दोस्तों, हमारे अंदर कुछ पोषक तत्व होते हैं, वे पोषक तत्व यदि संतुलित मात्रा में रहेंगे तो सीधी सी बात है कि हमें कोई बीमारी ही नहीं होगी। लेकिन वो पोषक तत्व संतुलित मात्रा में नहीं हुए तो हमें बीमारी हो जाएगी, है ना। तो परमानेंट सॉल्यूशन के लिए हमें चाहिए कि वो पोषक तत्व हमारे शरीर में होने चाहिए। तो सात तरह के पोषक तत्व होते हैं, carbohydrates, protein, fats, vitamin, minerals, water, है ना। एक और इसमें इसमें छह ही लिखे, छठा चूक गया है, वो है फाइबर। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम जानेंगे सातों के बारे में। उससे पहले आपको एक और मैं बता देता हूँ, आरडीए के बारे में बता देता हूँ। आरडीए क्या होता है? एक स्वस्थ व्यक्ति द्वारा प्रतिदिन के पोषण आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु लिए जाने वाले आहार में पोषकों की औसत मात्रा को आरडीए कहा जाता है। यानी सिंपल भाषा में आपको बताऊं तो आपको कितना क्या लेना चाहिए डेली, उसको कहते हैं आरडीए। जैसे मान लो आयरन है, इक्कीस एमजी महिलाओं को रोज लेना चाहिए, तो वो हो गया आरडीए। पुरुषों में आ, कोई जिंक की मात्रा एग्जाम्पल के तौर पे वन एमजी चाहिए, तो वो वन एमजी हो गया आरडीए। ठीक है, दोस्तों, अब पोषक तत्व यदि कम हो गए तो इसकी कमी से होता क्या क्या है पहले वो समझा लेता हूं, बाद में हम आपको सात पोषक तत्वों के बारे में समझाएंगे। दोस्तों, पोषक तत्वों की कमी से बालों का झड़ना, डेंटल प्रॉब्लम, रक्तचाप, मधुमेह, कोलेस्ट्रॉल, कैंसर जैसी बीमारियां, मसल्स या हड्डियों की कमजोरी, मौसमी बीमारियां, एनर्जी में कमी, इम्यूनिटी में कमी, त्वचा संबंधी समस्या, श्वसन संबंधी बीमारियां या कुछ भी और गंभीर बीमारी भी हो सकती है यदि आपके अंदर पोषक तत्वों की कमजोरी हो गई। क्योंकि एक एक पोषक तत्वों के कई फायदे होते हैं और यदि वो पोषक तत्वों की कमी हो गई तो वो सारे फायदे नुकसान में परिवर्तित हो जाते हैं। सीधी सी बात है। स्वस्थ रहने के लिए 30% व्यायाम चाहिए और 70% पोषण चाहिए, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आप सोचे कि सिर्फ एक्सरसाइज से ठीक हुआ जाता है, नहीं, ऐसा नहीं है। स्वस्थ रहने के लिए 30% आप व्यायाम करेंगे तो आपको 70% डाइट भी लेनी पड़ती है। तो आइए दोस्तों सात पोषक तत्वों के बारे में जान लेते हैं। पहला होता है पानी। ठीक है, पानी दोस्तों आपको पता है ये वैसे पोषक तत्व नहीं होता है, लेकिन ये जो अन्य जो हमारे अंदर पोषक तत्व होते हैं शरीर में उनके ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, इसलिए ये जरूरी पोषक तत्व है, इसके बिना जीवन संभव नहीं है। लेकिन होता क्या है दोस्तों, वाटर है ना, आसानी से हम पी सकते हैं, है ना, जब हमको प्यास लगती है पी लेंगे, तो हमारे अंदर पानी की इतनी कमी होती नहीं है, इसलिए पानी पर हम ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे क्योंकि उसको तो हम बाहरी तौर पे आसानी से पी सकते हैं, इसका और कोई तो सॉल्यूशन है नहीं। ठीक है, तो पानी को हम पी सकते हैं। दूसरा कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स दोस्तों आपको पता है सबसे अधिक मात्रा में ऊर्जा का स्रोत ये कहा जाता है इसको, यानी सबसे ज़्यादा ऊर्जा जो देते हैं वो कार्बोहाइड्रेट्स होता है शरीर के लिए, है ना। लेकिन ये शरीर को आसानी से मिल भी जाते हैं। आप जो भी खाते हैं, रोटी, चावल, गुड़ खाते हैं या फिर आप नट्स खाते हैं, आप आलू खाते हैं, प्याज खाते हैं, सबसे आपको आसानी से कार्बोहाइड्रेट्स मिल जाता है, यानी इस पर भी ध्यान देने की ज़्यादा हमको ज़रूरत है नहीं। तीसरा होता है फैट्स। फैट्स दोस्तों आपको आसानी से मिल जाता है तेल के अंदर। सफा, पुफा, मुफा, ओमेगा थ्री, ओमेगा सिक्स, ये कुछ फैट्स होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं जो हमको चाहिए ही चाहिए। ये यदि आप राइस ब्रान ऑयल खाएंगे तो आपको ये सब संतुलित मात्रा में मिल जाएंगे, तो आपको कुछ और खाने की जरूरत नहीं है, यानी तेल से ही आसानी से मिल जाते हैं, यानी फैट्स पर भी हमको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जल, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स पे हमको ध्यान देने की जरूरत नहीं है, हम आसानी से बाहरी तौर पर इसको ले सकते हैं। ध्यान देने की जरूरत है हमको पीवीएमएफ पे, यानी प्रोटीन्स पे, विटामिन्स पे, मिनरल्स पे, फाइबर्स पे। प्रोटीन हमारे शरीर की संरचना होती है, विटामिन्स हमारे शरीर के दैनिक कार्यों में सहायक होते हैं, मिनरल्स भी ऐसे ही होते हैं, फाइबर्स भी हमको पाचन शक्ति में काफ़ी मददगार होते हैं। तो प्रोटीन और फाइबर की हम आज बात नहीं करेंगे, आज मेन हम विटामिन मिनरल्स की बात करेंगे। आपको मैं बता देता हूँ संतुलित पीवीएमएफ कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आप सोचेंगे कि हमको पोषक तत्व तो चाहिए तो सही, भाई जल, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स तो मिल जाएगा, पीवीएमएफ कहाँ से मिलेगा? आप सोचेंगे हमको दैनिक आहार से मिल जाए, यानी हम जो रोजाना खाना खा रहे हैं उससे मिल जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि आजकल ऑर्गेनिक की कमी हो गई है, ऑर्गेनिक फूड नहीं मिल रहा है, फसल में भी मिलावट की जाती है, है ना, कई सारी चीज़ें हो गई है आजकल। दूसरा, फूड प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, यानी खाने को इस तरीके से बनाया जाता है जिससे उसके सारे पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं।
तीसरा, फास्ट फूड इतना बढ़ गया है जिससे हमारी अवशोषण की कमी हो गई है और फास्ट फूड में पोषण तो होता ही नहीं है बिल्कुल, केवल स्वाद होता है, बल्कि उससे नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है। चौथा, अवशोषण की कमी, हमारे अंदर एब्जॉर्प्शन बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है। इससे क्या है कि हम जो खाना खाते हैं उसमें से पोषक तत्वों को एब्जॉर्ब नहीं कर पाते और हमारे शरीर में वो लगते नहीं है, इससे भी पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। यानी चार कारण हो गए कि हम दैनिक आहार से संपूर्ण मात्रा में, संतुलित मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों अब क्या किया जाए? क्या पोषक तत्वों को उनके स्रोत से ले सकते हैं? आप सोचेंगे कि भाई जैसे विटामिन सी है हम संतरे से ले लें, विटामिन डी है बादाम से ले लें, कैल्शियम दूध से ले लें, मैग्नीशियम पालक से ले लें, क्या ऐसा कर सकते हैं? जी कर तो सकते हो, लेकिन आपको इतना सारे पोषक तत्व रोजाना खाने पड़ेंगे, इतनी सारी चीजें आपको रोजाना खानी पड़ेगी, वो भी एक विशेष मात्रा में, है ना। क्या आप खा सकते हैं? जी नहीं, ये बहुत महंगा पड़ जाएगा, और महंगा तो छोड़ो, इतना सब आप रोजाना खा भी नहीं पाओगे, अफोर्ड भी नहीं कर पाओगे और आपको दूसरी बीमारियां हो सकती है। ठीक है, तो इसलिए दोस्तों इतना सब महंगा पड़ जाएगा, इतना सब अवशोषित नहीं होगा, इसलिए न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स बनाए जाते हैं। क्योंकि न्यूट्रिशन सप्लीमेंट सस्ता विकल्प होता है, एकदम सस्ते मिल जाता है, शुद्ध रूप होता है। जैसे मान लो लाइकोपिन है, तो लाइकोपिन के लिए आपको पूरा टमाटर खाने की जरूरत नहीं है, आपको लाइकोपिन एक टैबलेट में मिल जाता है, जिससे आपको वो आसानी से शुद्ध रूप में मिल जाता है, है ना। मात्रा आरडीए के अनुरूप होती है, आरडीए जो मैंने आपको बताया था उसके अनुरूप मिल जाएगी और आसा से, आसानी से अब्जॉर्ब भी हो जाते हैं। इतना सब आप जब खाओगे ना एब्जॉर्ब नहीं होगा, लेकिन ये आसानी से अब्जॉर्ब हो जाते हैं, इसलिए न्यूट्रिशन सप्लीमेंट जरूरी होते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि न्यूट्रिशन सप्लीमेंट क्यों जरूरी होते हैं, है ना। तो दोस्तों अब मैं आपको बता रहा हूँ nutricharge woman के बारे में। दोस्तों देखो, मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों कि न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स क्यों बनाए जाते हैं, है ना। तो nutricharge woman भी एक मल्टीविटामिन है, एक न्यूट्रिशन सप्लीमेंट है। तो आपको पहले ये समझना बहुत जरूरी था कि न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स क्या होते हैं, तो मैंने आपको पहले वो समझा दिया। अब मैं आपको बताता हूँ nutricharge woman क्या है, ठीक है। तो दोस्तों कैसी लगी अभी तक की ट्रेनिंग, मजा आ रहा है ना दोस्तों? आपको कुछ नई जानकारी मिल रही होगी। मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके से जानकारी आपको कोई नहीं देगा मेरे अलावा, मैं बता देता हूँ आपको, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। चलो आगे चलते हैं अगला सेशन पे। पचास पोषक तत्व हैं इसके अंदर, ठीक है, जिसमें छब्बीस तो विटामिन एंड मिनरल्स है जो आपने nutricharge मैन में भी देखा था, तेरह फ्रूट्स एक्सट्रैक्ट है। फ्रूट एक्सट्रैक्ट्स मैं बता देता हूँ आपको, ऐसे ऐसे फल बताऊंगा जिसके नाम भी आपको शायद नहीं पता हो, क्योंकि जो फल इंडिया में नहीं मिलते उसको इंपोर्ट करके उसके एक्सट्रैक्ट भी डाले गए हैं दोस्तों, ताकि महिलाओं को पूरा का पूरा फायदा मिल सके, पूरा का पूरा पोषण मिल सके। आज की ट्रेनिंग महिलाएं देख रही होंगी, मैं आपको बता देता हूं, आपके लिए बहुत विशेष ट्रेनिंग है, बहुत विशेष प्रोडक्ट है, इसलिए जरूर देखिएगा, पूरा एंड तक समझिएगा इस चीज को। फिर इसके अंदर फाइव बॉटनिकल्स हैं और सिक्स अमीनो एसिड्स भी डाले गए हैं। आप कहेंगे कि nutricharge मैन से ज़्यादा इसमें न्यूट्रिएंट है। जी हाँ बिल्कुल, इसके अंदर nutricharge मैन से ज़्यादा न्यूट्रिएंट है, क्योंकि महिलाओं को थोड़ी आवश्यकता ज़्यादा पड़ती है।
तो दोस्तों चलिए जानते हैं आगे इसके पोषण के बारे में। इसके अंदर बॉटनिकल्स क्या क्या है पहले हम वो जान लेते हैं, फिर उसके फायदे भी जानेंगे। इवनिंग प्रिमरोज एक्सट्रैक्ट है दोस्तों। इवनिंग प्रिमरोज एक्सट्रैक्ट ये मासिक धर्म की समस्याओं और स्तन दर्द से राहत देता है। स्टार फ्लावर एक्सट्रैक्ट है, मासिक धर्म से पहले की समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करता है। दोस्तों मैं आपको मेन मेन फायदा बता रहा हूं, वैसे तो इसके बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं, लेकिन मैं आपको मेन मेन बता रहा हूं ताकि आप जान सको अच्छे से और मैं भी आपको बिना लेट किए बता सकूं। ज़्यादा फायदे बताऊंगा तो वो भी यूजफुल नहीं रहेगा, ठीक है ना। उसके बाद में लाइकोपिन है इसके अंदर, जो प्रतिरक्षा को बढ़ाता है, हृदय रोगों के खतरे को कम करता है, फ्री रेडिकल्स को निष्क्रिय करता है। फ्लैक्सीड एक्सट्रैक्ट यानी अलसी का एक्सट्रैक्ट है, ये हॉट फ्लैशेस को रोकने के अलावा कई अन्य लाभ प्रदान करता है महिलाओं को। ल्यूटिन है, ये आंख के मैक्यूला में जमा होता है और आंखों को नीली रोशनी की किरणों से बचाता है और अंधेपन के खतरे को भी कम करता है। इसके बाद में इसके अंदर ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है, इसमें एंटी रिंकल इफेक्ट होते हैं जो त्वचा को जवान बनाए रखता है। ये मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है, फैट को कम करता है और शुगर लेवल को भी नियंत्रित करता है। इसके बाद मैं बताऊं आपको अमीनो एसिड्स के बारे में। अमीनो एसिड देखें तो सबसे पहले एल फेनिल एलनिन। अब दोस्तों नाम पे मत जाइएगा, मैंने आपको पहले ही बताया था, आप इसके काम पे जाइएगा क्योंकि नाम साइंटिफिक होते हैं अमीनो एसिड्स वगैरह, तो आप काम पे जाइए। ये मूड में सुधार करता है, अवसाद, माइग्रेन और गठिया से राहत दिलाने में प्रभावी होता है। एलाइसिन है जो कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है और हार्मोन के निर्माण में मदद करता है। इसके बाद में एल आर्जिनिन है जो रक्त परिसंचरण को बढ़ाता है और मांसपेशियों के नुकसान को रोकता है। इसके बाद में इसके अंदर एल ट्रिप्टोफैन है जो मूड को नियंत्रित करता है और गहरी नींद दिलाने में मददगार करता है। इसके बाद में मैं आपको बताता हूँ तो एल कार्निटाइन के बारे में, यह शरीर में वसा को कम करने में सहायक है और मांसपेशियों को बढ़ाकर थकान को दूर करता है। यह मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में भी सहायक होता है। इसके बाद में बताता हूँ तो विटामिन मिनरल्स के बारे में। तो दोस्तों विटामिन मिनरल्स इसके अंदर 26 हैं और 26 के 26 के फायदे मैंने आपको बता रखे हैं nutricharge मैन की ट्रेनिंग में। ये nutricharge मैन की ट्रेनिंग थी दोस्तों, इसमें आप उसको देख लीजिएगा क्योंकि nutricharge मैन की ट्रेनिंग मैंने आपको सब बताया है। वापस उसको बताने का कोई मतलब नहीं निकलता क्योंकि वही के वही विटामिन और मिनरल्स है और वही के वही फायदे हैं। तो मैंने आपको nutricharge मैन की ट्रेनिंग बताया था, तो आप उसको देख लीजिएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, है ना। तो हमारा समय भी बचेगा और आपको जानकारी भी बहुत अच्छे से मिलेगी, ठीक है। जानते हैं हम तेरह फ्रूट ब्लेंड्स के बारे में। इसके अंदर तेरह फ्रूट ब्लेंड्स है दोस्तों, जो आपकी इम्यूनिटी को अच्छा रखता है, जो त्वचा होती है उसको स्वस्थ रखने का काम करता है। महिलाओं की त्वचा के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ये तेरह के तेरह फ्रूट ब्लेंड्स दोस्तों। और भी कई सारा पोषण हमको प्रदान करते हैं, हम यानी महिलाओं को प्रदान करते हैं दोस्तों, ठीक है। ये विशेष गर्ल्स और लेडीज के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो ये उन पर ही लिए आप, आप पुरुष देख रहे हैं तो ये आपके लिए नहीं है, ठीक है ना। इसके अंदर स्ट्रॉबेरी है, कीवी है, अनानास है, मैंगोस्टीन है, एवोकाडो है, अनार है, ब्लूबेरी है, अंगूर है, चेरी है, ब्लैकबेरी है, एस्रोला चेरी है, नोनी है और एप्रिकॉट है।
मैं आपको बता रहा हूँ, कई कंपनियां इस एक एक इंग्रेडिएंट का एक एक सप्लीमेंट बनाती है, लेकिन आपको nutricharge एक ही प्रोडक्ट में ये सबका सब दे रही है, तो बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। अब जानते हैं nutricharge Woman के सम्मिलित रूप से मुख्य फायदे। जो इसके इंग्रेडिएंट्स है ना, उसको हम सम्मिलित रूप से लेते हैं और उसके फायदे जान लेते हैं, जिससे आपको बताने में और आसानी होगी। हीमोग्लोबिन बढ़ाता है, मासिक धर्म से जुड़े अवसाद और दर्द को कम कर सकता है, हार्मोनल कार्यों को बढ़ाता है, लंबे और चमकदार बालों के लिए अच्छा है, नाखून के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है, ऊर्जा और सहन शक्ति में फायदेमंद है, हड्डियों की मजबूत और स्वस्थ रखता है, झुर्रियों को रोकता है और त्वचा को स्वस्थ रखता है। अब जानते हैं हम कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स, बहुत जरूरी है, आप जिसको जरूर देखिएगा दोस्तों। nutricharge Woman में जो पोषक तत्व डाले गए हैं वे उन फलों या चीज़ों से लिए जा सकते हैं जिनमें अधिक पाए जाते हैं। तो हम nutricharge Woman का सेवन क्यों करें दोस्तों? अब देखिए, मैंने आपको पहले भी ये बताया था अभी स्टार्टिंग में वीडियो के कि nutricharge Woman जो है या कोई भी न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स हम उसको क्यों लेते हैं, कि जो फल वगैरह है हम उनको क्यों नहीं लेते डायरेक्ट, क्योंकि क्या है वो अवशोषित नहीं होते हैं दोस्तों, और वो बहुत महंगे पड़ जाते हैं, हम हिसाब नहीं लगा सकते हैं उन चीज़ का, है ना। मैंने देखो क्या लिखा है, आप इसको पढ़ो। अगर आप इन 50 पोषक तत्वों को दूसरी चीज़ों से लेना चाहते हैं तो आपको रोजाना काफ़ी मात्रा में पपीता, केला, आम, संतरा, बादाम, अंगूर जैसे फल खाने होंगे। आपको रोजाना करीब 40 तरह की चीज़ें खानी होती है जिसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह सब होता है। अगर आप इसे रोजाना खाएंगे तो यह आपके लिए बहुत महंगा साबित होगा। अगर आप इसे खरीद भी सके तो भी आपका शरीर इसे रोजाना अवशोषित नहीं कर पाएगा और अन्य बीमारियों का कारण बनेगा। इन सभी का अर्क निकालकर nutricharge Woman में डाला गया है। ये सभी फायदे आपको nutricharge Woman की एक गोली में मिलते हैं। जैसे टमाटर की लाइकोपिन निकाल दिया, संतरे से विटामिन सी निकाल दिया, इससे तो ऐसे बनता है nutricharge Woman. इसलिए हम बाहरी चीजों से नहीं खा करके हम इससे ये पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में ले सकते हैं। आगे बताता हूं मैं आपको, क्या nutricharge Woman शाकाहारी लोग ले सकते हैं? हाँ बिल्कुल, nutricharge Woman पूर्णतः शाकाहारी उत्पाद है, इसे शाकाहारी लोग ले सकते हैं। nutricharge Woman का उपयोग कैसे और किसे करना चाहिए? nutricharge Woman की एक टैबलेट नाश्ते के बाद एक गिलास पानी के साथ लेनी चाहिए। प्रतिदिन एक टैबलेट लेनी है। अगर आप सुबह दूध लेते हैं तो इसके साथ भी ले सकते हैं। चौदह साल की उम्र के बाद महिलाएं इसे ले सकती हैं। इसे मासिक धर्म की शुरुआत होने से लेकर मासिक धर्म के अंत तक लिया जा सकता है। उसके बाद आप nutricharge मैन ले सकते हैं। ठीक है, क्या nutricharge Woman एक दवा है? nutricharge Woman किसी भी बीमारी को ठीक करने का दावा नहीं करता है, क्योंकि यह एक पोषण पूरक है। यह किसी रोग की विशेष औषधि नहीं है। हाँ, इसके लगातार सेवन से आप आने वाली बीमारियों से जरूर बच सकते हैं। नेक्स्ट है, मुझे nutricharge Woman कितने समय तक लेना चाहिए?
nutricharge woman के सर्वोत्तम परिणामों के लिए इसे लंबे समय तक रोजाना लें। हम भी रोज खाना खाते हैं, हमें भी रोजाना विटामिन और मिनरल्स की जरूरत होती है, इसलिए हमें nutricharge woman को एक तरह का भोजन मानना होगा और इसे रोजाना लेना होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम भोजन ही ना लें, भोजन तो हमको लेना ही है रोजाना, है ना, उसका रिप्लेसमेंट नहीं होता है, उसके साथ में आपको ये लेना है, है ना। नेक्स्ट है, nutricharge woman में न्यूट्रीचार्ज मैन की तुलना में अधिक पोषक तत्व क्यों है? ये हमारे जो जेंट्स है वो क्वेश्चन पूछते हैं ऐसा, तो मैं आपको उनको बता देता हूँ। जब लड़के और लड़कियां छोटे होते हैं तो उन दोनों की ज़रूरतें एक जैसी होती है, लेकिन जब दोनों किशोरावस्था में पहुंचते हैं तो महिलाओं में मासिक धर्म की शुरुआत हो जाती है, जिसके कारण उनमें ब्लड की कमी होती है और उनको पोषक तत्वों की आवश्यकता बढ़ जाती है पुरुषों के मुकाबले। इसलिए उनके लिए विशेष nutricharge woman बनाई गई और इसमें पोषक तत्व अलग से डाले गए ताकि उनकी कमियां पूरी हो सके, क्योंकि उनको ज़्यादा मात्रा में पोषण चाहिए पुरुषों की तुलना में, ठीक है। क्या nutricharge woman को पुरुष ले सकते हैं? नहीं, क्योंकि महिलाओं के अनुसार nutricharge woman में ऐसे पोषक तत्वों की मात्रा डाली गई है जिसे यदि पुरुष लेंगे तो उन्हें समस्याएं हो सकती है। जैसे आयरन की मात्रा ज़्यादा डाली गई है, है ना, तो दोस्तों आयरन की मात्रा ज़्यादा डाली गई है तो इससे क्या होगा, पुरुष ज़्यादा ले लेंगे तो पुरुषों को प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। तो ये समझना पड़ेगा आपको। इसके बारे में बताता हूँ तो मैं आपको, ये सेफ पैकेजिंग है, ये चॉकलेट फ्लेवर नहीं दोस्तों, यहाँ गलती से लिखा गया है, ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आता है, जिससे निगलने में बहुत ही आसानी होती है, अच्छी फ्रेग्रेंस देती है। थर्टी टैबलेट्स का ये पैक आता है दोस्तों। तो ये था nutricharge woman की जानकारी। मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि दोस्तों इसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें डाली गई है, जैसे कैल्शियम है ना, मैं आपको बता दूं एक गिलास में जितना कैल्शियम होता है, एक गिलास दूध में, उतना ही एक टैबलेट में आपको nutricharge woman की कैल्शियम मिल जाएगा। इस इसलिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन सप्लीमेंट है, आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। मेरी महिलाओं से, माताओं, बहनों से बहुत बड़ा आग्रह है, आप पुरुष यदि देख रहे हैं तो उनसे भी आग्रह है, आप अपने घर में जो भी लेडीज़ हो उनको इनके बारे में ज़रूर बताएं, आसपास की लेडीज़ को इसके बारे में ज़रूर अवेयर करें, है ना। तो ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा आप, क्योंकि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की है। मैंने आपको इस तरीके से बताया है ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। मैं आपको हर एक जानकारी दे देता हूँ जिससे आपको डीप से डीप नॉलेज हो जाए, क्योंकि यदि आपको डीप नॉलेज रहेगी तो आप लोगों को आसानी से बता पाएंगे। आपको हर एक व्यक्ति को ये डीप नॉलेज देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप उनको समझा तो सकते हैं ना, ठीक है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके की यूनिक जानकारी जो आपको मिलती है केवल हमारे चैनल पर ही मिलती है और कहीं आपको नहीं मिलेगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Nutricharge man, kids, Nutricharge veg omega, Nutricharge D H A, Nutricharge view, Nutricharge S five, refresher, gainer, हर तरीके की हर एक प्रोडक्ट की जानकारी इसी तरीके से यूनिक तरीके से आपको इस चैनल पर दी गई है, तो उनको भी आप जरूर देखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, आप उनको ज़रूर देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और महिलाओं तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाइएगा। हमसे लाइव जुड़ने के लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, किसी तरह का सवाल हो तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं और कोई फीडबैक देना चाहे तो हमें कमेंट कर सकते हैं, है ना। अगला ट्रेनिंग किस पर होना चाहिए ये आपको बताना है तो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। तो मिलते रहेंगे अगले वीडियो में, अगले ट्रेनिंग सेशन में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस ट्रेनिंग को एंड तक सुना। मिलते हैं, धन्यवाद।